उत्तर प्रदेश में बाबा का bulldozer और बाबा की पुलिस हिंसा करने वाले दंगाइयों से एक एक पैसे का हिसाब करने में जुटी है। पहले kanpur, फिर प्रयागराज और अब Moradabad, saharanpur की तैयारी की जा रही है। पिछले शुक्रवार JummekiNamaz के दौरान हुए हिंसक प्रदर्शन के बाद यूपी पुलिस की कार्रवाई की तस्वीरें सोशल मीडिया पर तैर रही हैं। कार्रवाई से विपक्ष और लिबरल गैंग छाती पीट रही है, तो कई इस्लामिक गैंग गिरफ्तार किए गए लोगों की पैरवी के लिए घड़ियाली आंसू बहा रहे हैं। ऐसा ही वाकया देखने को मिला Moradabad में, जहां दंगाइयों की गिरफ्तारी से आहत samajwadi party के नेता Kamaal Akhtar और पार्टी के अन्य नेता पुलिस लाइन आरोपितों की पैरवी करने गए थे, लेकिन मौके पर मौजूद सीओ महेश गौतम ने उन्हें उल्टे पांव लौटा दिया। इसी दौरान पुलिस अधिकारी की विधायक से नोकझोंक हुई और सपा नेता से कहा गया या तो वो खुद पुलिस लाइन से बाहर हो जाएं, वरना पुलिस के पास और भी जगह है बैठाने की। पूरा वीडियो देखिए कि किस तरह कार्यकर्ताओं के सामने तुर्रम खां बन रहे विधायक Kamaal Akhtar की पुलिस ने कमाल की फजीहत की।
देखिए मेरी बात सुने, यहाँ पे कोई कॉन्फ्रेंस नहीं, बिल्कुल नहीं, कृपया बाहर पता ही नहीं। मैं बता दूं पुलिस लाइन है, मैं बता दूं, नहीं पता लगा फिर बहुत लोग हैं, गलत आपको बुलाया गया है, राजू फोटो भी ले ले, यहाँ गलत नहीं, आप आपको ले जाना।
वायरल हो रहे वीडियो में देख सकते हैं सफेद कुर्ते में samajwadi party के नेता अपने समर्थकों के साथ थाने में आते हैं, मगर तभी सीओ महेश गौतम आगे आते हैं और उन्हें रोक कर कहते हैं बिल्कुल आगे नहीं आना, अगर आए तो अंदर बहुत से ऐसे ही लोग हैं। इसके बाद वीडियो में सपा नेता उल्टे पांव लौटकर अपने लोगों से गाड़ी में बैठने को कहते हैं। पीछे से पुलिस भी उन्हें चलो चलो कहती सुनाई देती है।
देखिए मेरी बात सुने, यहाँ पे कोई कॉन्फ्रेंस नहीं, बिल्कुल नहीं, कृपया बाहर पता ही नहीं। मैं बता दूं पुलिस लाइन है, मैं बता दूं, नहीं पता लगा फिर बहुत लोग हैं, गलत आपको बुलाया गया है, राजू फोटो भी ले ले, यहाँ गलत नहीं, आप आपको ले जाना।
जानकारी के मुताबिक उपद्रवियों को पकड़ने के बाद और जरूरी कागजी कार्रवाई करके पुलिस 21 अभियुक्तों को मेडिकल कराने जिला अस्पताल ले जा रही थी, लेकिन तभी सूचना मिली कि सपा के महानगर अध्यक्ष शाने अली सानू की अगुवाई में कार्यकर्ता वहीं जुटे हैं। ऐसे में पुलिस ने रणनीति में बदलाव किया और सभी अभियुक्तों को पुलिस लाइन लाया गया। यहीं पर Kamaal Akhtar अपने समर्थकों के साथ आए और सीओ महेश गौतम, एसएसपी और डीएम से मुलाकात करने को कहा, जिसके बाद महेश गौतम ने उन्हें पुलिस लाइन से बाहर जाने को कहा। बताते चले कि हिंसक प्रदर्शन के बाद सीएम योगी और यूपी पुलिस बेहद सख्त है, जिसके बाद पुलिस कड़ाई से कार्रवाई कर रही है। सीएम योगी पुलिस अधिकारियों के साथ लगातार ताबड़तोड़ मीटिंग करके लॉ एंड ऑर्डर की समीक्षा कर रहे हैं। Moradabad से जाबिर हुसैन की रिपोर्ट, Janhit Times.